नमस्कार दोस्तों, IndiaIQ में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम मूल अधिकारों के बारे में पढ़ेंगे कि भारतीय संविधान के अंदर कौन-कौन से मूल अधिकार हैं, उन अधिकारों में कौन सा अधिकार कौन से अनुच्छेद में है और आपातकालीन परिस्थितियों में मूल अधिकारों की स्थिति क्या हो जाती है, इस बारे में आज हम पढ़ेंगे। इसकी शुरुआत करते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल IndiaIQ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए। सबसे पहले अगर हम बात करें तो भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक मूल अधिकारों की बात की गई है। पहले हमारे संविधान में आ, सात मूल अधिकार थे, लेकिन आपातकाल के बाद जब उन्नीस सौ सतहत्तर में मोरारजी देसाई की सरकार बनी और चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ अठहत्तर में, बीस जून उन्नीस सौ अठहत्तर को जो चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, उस संशोधन की धारा चौंतीस के तहत, ये याद रखने की बात है कि कौन से संविधान संशोधन से संपत्ति को मूल अधिकार की श्रेणी से हटाया गया था, वो था चौवालीसवां संविधान संशोधन। और चौवालीसवें संविधान संशोधन की धारा चौंतीस के तहत संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से हटा करके इसे एक सामान्य अधिकार बना करके रखा गया। तो अब हम बात करते हैं जो अब वर्तमान अब हम बात करते हैं वर्तमान में जो हमारे छह मौलिक अधिकार हैं, मूल अधिकार हैं। इसे मूल अधिकार क्यों कहा गया? मूल अधिकार इसलिए कहा गया क्योंकि इन्हें संविधान द्वारा गारंटी और सुरक्षा प्रदान की गई है, जो राष्ट्र के कानून का मूल है। मूल इसलिए क्योंकि ये व्यक्ति के सर्वांगीण विकास, चहुमुखी विकास, चाहे वो भौतिक विकास हो, बौद्धिक विकास हो, नैतिक विकास हो, आध्यात्मिक विकास हो, यानी कि व्यक्ति के सर्वांगीण विकासों के लिए इन छह अधिकारों की बेहद ही जरूरत रहती है। यही वजह है कि इन्हें मूल अधिकार कहा गया है। सबसे पहला जो हमारा अधिकार है वो है समानता का अधिकार। ये समानता का अधिकार संविधान के अनुच्छेद चौदह से लेकर के अठारह में आता है। अब बात आती है, हम जब शुरुआत ही कर रहे हैं और हम कहते हैं कि संविधान के अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक मूल अधिकार है, तो दोस्तों चौदह से अठारह तक तो होता है समानता का अधिकार, लेकिन उससे पहले दो अधिकार बच जाते हैं, एक बारह और दूसरा तेरह। तो दोस्तों मूल अधिकार ये कहता है कि राज्य, राज्य का तात्पर्य यहां किसी स्टेट गवर्नमेंट से नहीं है, राज्य का तात्पर्य हर किसी, चाहे वो केंद्र सरकार हो, चाहे राज्य सरकार हो, चाहे वो मतलब संसद द्वारा संसद हो, चाहे राज्य विधानमंडल हो, चाहे कोई स्थानीय निकाय हो, चाहे उसमें नगर पालिका हो, पंचायत हो, जिला बोर्ड हो, या कोई भी दूसरा स्थानीय निकाय या गैर संवैधानिक प्राधिकरण जैसे एलआईसी है, ओएनजीसी है, सेल है, कोई भी ऐसी संस्था, इन्हें हम राज्य की श्रेणी में शामिल किया गया है। ऐसी कोई भी विधि यानी कानून नहीं बनाएगा। मौलिक अधिकार क्या है कि राज्य ऐसा कोई विधि नहीं बनाएगी, कानून नहीं बनाएगी जो व्यक्ति के इन छह अधिकारों का हनन करते हैं। तो राज्य और कानून, इन दोनों की परिभाषाएं अनुच्छेद 12 और 13 में दी गई। 12 में राज्य की परिभाषा दी गई है, जिसमें मैंने आपको बताया कि चाहे वो संसद हो, राज्य विधानमंडल हो, स्थानीय निकाय हो, जिला परिषद हो या गैर सरकारी संगठन हो, इन्हें राज्य की श्रेणी में शामिल किया गया है। यानी कि राज्य क्या होगा, राज्य जो हमारे बार बार संविधान में राज्य शब्द का प्रयोग है, उसकी परिभाषा अनुच्छेद 12 में दी गई है। 13 में दो चीजें दी गई है। पहला, ऐसा कोई भी अगर कानून लागू हो जाता है जो अधिकारों का हनन करता है, मौलिक अधिकारों का, तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट यानी कि न्यायालय के पास में उन नए कानूनों को शून्य करने की यानी कि उसे निष्प्रभावी करने की शक्ति है। पहली चीज यह है कि अगर कोई ऐसा कानून लागू हो भी जाता है जो आपके मौलिक अधिकारों का हनन करता हो तो कोर्ट उसे निष्प्रभावी करेगा। दूसरी बात यह है कि हम कानून किसे कहेंगे, हम विधि कहेंगे किसे, यह भी संविधान के अनुच्छेद 13 में बताया गया है। तो विधि के अंदर भी कई बातें बताई गई है, जैसे संसद या राज्य विधानमंडलों द्वारा पारित जो कानून होते हैं वो है, या राज्यपालों या राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जो जारी किए जाते हैं वो है, या फिर सरकार कोई अध्यादेश या फिर कोई भी अधिसूचना जारी करती है वो है, या फिर जो हमारी जो लोकल बॉडीज होती हैं, जो सामाजिक संस्थाएं होती है और उनमें जो रूढ़िवादी प्रथाएं होती है, वो भी अगर हमारे मौलिक अधिकारों का हनन करती है तो कोर्ट, सरकार जरूरी नहीं है कि वो उस पर कानून बनाए, कोर्ट के पास ये अधिकार है कि वो उसे निष्प्रभावी करे। जैसे सती प्रथा है, अभी जैसे तीन तलाक पर कोर्ट ने फैसला लिया है, या फिर दूसरी भी कोई भी रूढ़िवादी प्रथा है जो हमारे मौलिक अधिकारों का अगर हनन करती हो तो कोर्ट उसे निष्प्रभावी कर सकता है। तो ये दो चीजें महत्वपूर्ण याद रखने की। अनुच्छेद 12 में क्या है, राज्य की परिभाषा है। 13 में दो चीजें हैं। पहला, अगर कोई ऐसा कानून बनता है जो मौलिक अधिकारों का हनन करता हो तो उसे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जो भी न्यायालय उसे निष्प्रभावी कर सकता है। दूसरी अनुच्छेद 13 में यह बात बताई गई है कि हम विधि किसे कहेंगे, हम कानून कहेंगे किसे, तो कानून के दायरे में क्या क्या चीजें आती है वो भी अनुच्छेद 13 में बताए गए। फिर 14 से 18 तक समानता का अधिकार है, 19 से 22 तक स्वतंत्रता का अधिकार है, और उसके बाद तीसरा अधिकार है शोषण के विरुद्ध अधिकार है, वो अनुच्छेद 23 और 24 में। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से लेकर के अनुच्छेद 28 तक है। अल्पसंख्यकों से जुड़े अधिकार है, कुछ अल्पसंख्यकों के शैक्षणिक संस्थाओं और उनसे लेकर के और भाषाई संरक्षण को लेकर के, वो अनुच्छेद उनतीस और 30 में है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार ये सबसे महत्वपूर्ण है, ये है अनुच्छेद 32 में। बीच में अनुच्छेद 31 छूट गया है, इसमें पहले अनुच्छेद 31 में हमारा जो संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार था वो पहले अनुच्छेद 31 में ही था, बाद में उसे सामान्य अधिकार बना दिया गया, मूल अधिकार से हटा दिया गया। तो जो हमारे आजादी के वक्त जो हमारा संविधान बना था और आज तक कई अनुच्छेद हटाए भी गए हैं जो निष्प्रभावी कर दिए गए, तो उनमें से ये अनुच्छेद 31 भी है जो पहले मूल अधिकार था, बाद में इस अनुच्छेद को ही हटा लिया, यानी कि आज की तारीख में अनुच्छेद 31 में कुछ नहीं है।
अब हम आज इस वीडियो में सबसे पहले समानता के अधिकार के बारे में पढ़ेंगे, समानता का अधिकार क्या है, और आगे हम पूरी सीरीज लेकर के आएंगे जिसमें आपको बाकी सारे अधिकार, चाहे वो समानता का अधिकार हो, चाहे वो स्वतंत्रता का अधिकार हो, शोषण के विरुद्ध अधिकार हो, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार हो, अल्पसंख्यकों से जुड़े अधिकारों का अधिकार, जो मौलिक अधिकार है, या फिर रिट संवैधानिक। हालांकि हमने रिट के बारे में एक और भी वीडियो बनाया है जिसका हम आपको नीचे लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां जाकर भी देख सकते हैं। वहां हमने रिट से जुड़ा हुआ पूरा वीडियो बनाया है, रिट के कितने प्रकार होते हैं, किन किन प्रकारों का, किन किन हालातों में कौन सी रिट लगाई जाती है, इस बारे में पूरा बताया हुआ है। आज हम सबसे पहले देखिए अनुच्छेद 14, ये अनुच्छेद 14, 15, 16, 17 और 18 ये समानता के अधिकार के अंतर्गत आते हैं, जिसमें जो अनुच्छेद 14 है उसमें क्या कहा गया है कि कानून के समक्ष, यानी कानून के मामले में, लॉ के मामले में सब समान है। यहां एक लाइन कही गई है कि भारत के राज्य क्षेत्र में, यहां राज्य में पहले ही बता देता हूं, राज्य का एक विस्तृत मतलब है देश, या देश के लेवल पे हम देख सकते हैं, राज्य का मतलब यहां देश से है। भारत के राज्य क्षेत्र में किसी भी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं किया जाएगा। यहां दो शब्दों का प्रयोग किया गया है, विधि के समक्ष समता यानी कि कानून के, विधि का मतलब कानून होता है, विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण, ये दो शब्द हैं। विधि के समक्ष समता शब्द ब्रिटिश संविधान से लिया गया है और विधियों के समान संरक्षण का शब्द है ये लिया गया है अमेरिकी संविधान से। अनुच्छेद 15 के अकॉर्डिंग किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म, जाति, वंश, लिंग या फिर उसके जन्म स्थान के आधार पर कोई भेद नहीं किया जा सकता है, किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जा सकता कि भाई ये उस व्यक्ति का, ये उस धर्म से आता। लेकिन अगले ही अनुच्छेद 16 में यह बताता है कि अगर कोई पिछड़े वर्ग है, अल्पसंख्यक है, उनको प्रोत्साहन देने के लिए आरक्षण की व्यवस्था की जाएगी संविधान के अंदर। ये अनुच्छेद 16 कहता है, जो आरक्षण की बात है वो अनुच्छेद 16 कहता है। शुरुआत में केवल एससी और एसटी को ही आरक्षण था, लेकिन जब उन्नीस सौ उनासी में मोरारजी देसाई सरकार ने द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया और संसद के सदस्य जो बीपी मंडल थे उनकी अध्यक्षता में इसका आयोग का गठन किया गया था। यही वजह थी कि उसे मंडल आयोग कहते हैं और उसकी जो सिफारिशें थी उसे मंडल आयोग की सिफारिशें की थी। इस आयोग ने अनुच्छेद जो हमारे संविधान का 340 है उसके तहत पिछड़े वर्गों के लिए शैक्षणिक और सामाजिक स्थिति की जांच करते हुए उसकी उन्नति के लिए कुछ सुझाव पेश किए थे और इन सुझावों की रिपोर्ट 1980 में पेश की गई, जिसमें 3743 जातियों की पहचान की गई जो सामाजिक और शैक्षणिक आधार पर बहुत ज्यादा पिछड़ी हुई थी। जनसंख्या के हिसाब से उनका जो आ, आंकड़े हैं वो बावन प्रतिशत से भी ज्यादा थे, जिसमें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति शामिल नहीं है, यानी कि एससी और एसटी को छोड़कर के बावन प्रतिशत ऐसी आबादी थी जो शैक्षणिक और आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति उनकी बहुत ही ज्यादा पिछड़ी हुई थी। इन्हीं आयोग की सिफारिशों में 27 प्रतिशत सरकारी नौकरियों में आरक्षण की भी सिफारिश की गई थी।
और इसके 10 साल बाद यानी कि 1980 में ये मंडल आयोग ने अपनी रिपोर्ट पेश की थी और 1990 में वीपी सिंह की सरकार ने सरकारी सेवाओं में 27 प्रतिशत आरक्षण की घोषणा कर दी। हालांकि बाद में नरसिम्हा राव सरकार आई तो उसमें कुछ बदलाव भी किए थे, जिसमें आर्थिक आधार पर भी कुछ आरक्षण की बात की गई थी और 10 प्रतिशत का अतिरिक्त आरक्षण गरीबों को भी दिया गया था। तो ये बाद में थोड़ा बहुत नरसिम्हा राव सरकार ने बदलाव किया था, लेकिन जो बड़े लेवल पर 27 प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था पीवी वीपी सिंह सरकार ने, पीवी नरसिम्हा राव माफी चाहूंगा, वीपी सिंह सरकार ने 1990 में मंडल आयोग की सिफारिशों के आधार पर मंडल आयोग 1978 में गठित किया गया था। इसने अपनी रिपोर्ट 1980 में पेश की, जिसमें 27 प्रतिशत सरकारी नौकरियों में आरक्षण की सिफारिश की गई थी और उसे 1990 में वीपी सिंह सरकार ने लागू किया। अनुच्छेद सत्रह में छुआछूत का अंत किया गया है। अस्पृश्यता यानी कि किसी को भी आप, जैसे पहले के जमाने में जो रूढ़िवादी प्रथाएं चली आ रही थी, किसी को छूते नहीं थे, अगर कोई पिछड़ा है, दलित है, उससे दूर रहते थे, तो इसका अनुच्छेद सत्रह में अंत किया गया है, किसी के भी छुआछूत नहीं की जाएगी। हालांकि अस्पृश्यता और छुआछूत का जो परिभाषा है, क्या किस घटना को आप छुआछूत की कैटेगरी में डालेंगे, इसका संविधान में कहीं पर भी वर्णन नहीं। अनुच्छेद 18 में जो प्राचीन समय से चली आ रही सभी उपाधियों का अंत कर दिया गया। केवल और केवल शिक्षा और सेना के क्षेत्र में जो उत्कृष्ट कार्य करेंगे, जो अच्छा काम करेंगे, उन्हें उपाधियां दी जाएगी। जैसे पुराने पुराने समय में दिया जाता, किसी को महाराजा की उपाधि दी जाती, किसी को राज बहादुर, राय बहादुर, राज साहब, दीवान बहादुर, कई तरह की जो उपाधियां दी जाती थी, उससे अनुच्छेद 18 के तहत खत्म कर दिया गया। शिक्षा के क्षेत्र में या फिर अच्छे कामों के क्षेत्र में, जैसे हमारे यहाँ भारत रत्न है, पद्म भूषण है, पद्मश्री है, पद्म विभूषण है, ये प्रावधान दिया जो उपहार दिए जाते हैं। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। हालांकि जब 1977 में मोरारजी देसाई सरकार बनी तो उन्होंने एक बार एक इस क्रम को तोड़ दिया था, इस प्रथा को खत्म कर दिया था। लेकिन 1980 में जब मोरारजी देसाई सरकार बनी, तो सॉरी माफी चाहूंगा, 1980 में जब इंदिरा गांधी सरकार बनी तो ये पद्म भूषण पद्मश्री देने की फिर से प्रथा शुरू कर ली गई थी। चलिए दोस्तों, तो ये था समानता का अधिकार। आपके लिए आज का सवाल है कि मैग्ना कार्ट शब्द जो हमारे संविधान में प्रयोग किया गया वो किसके लिए प्रयोग किया गया है? संसद के लिए क्या प्रयोग किया गया है, या मौलिक अधिकारों के लिए प्रयोग किया गया है, मौलिक कर्तव्यों के लिए प्रयोग किया गया है, या सेना के लिए प्रयोग किया गया है? तो मैग्ना कार्टा शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है, इसका जवाब आप नीचे हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएंगे। अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करें ताकि उन्हें भी समानता के अधिकार से जुड़ी हुई हर बात पता चले। हमारे चैनल IndiaIQ को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।